त्रेतायुग की तर्ज में सज रही अयोध्या नगरी। अयोध्या में राम मंदिर की तैयारी अंतिम चरण में चल रही है, क्योंकि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी 2024 की जाएगी और वह गर्भगृह में विराजमान होंगे, जहां पर वह पांच साल के बाल स्वरूप के रूप में होंगे। इसलिए उनके साथ माता सीता की मूर्ति नहीं रखी जाएगी। सत्तर एकड़ में फैला ये राम मंदिर में छह अन्य मंदिर भी बनाए जा रहे हैं। प्राण प्रतिष्ठा के समय देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा सीएम योगी के साथ देश के नामचीन नेता, सेलिब्रिटी आदि शामिल होंगे। इस खास मौके पर पूरे अयोध्या को त्रेता युग के तर्ज पर सजाया जा रहा है, जिसका प्रवेश द्वार से लेकर हर एक खंभे का नाम त्रेता युग के संदर्भ में दिया जा रहा है। ऐसे में जाने त्रेतायुग का श्री राम से क्या है संबंध। पूरे अयोध्या की सड़कों के किनारे किनारे सूर्य स्तंभ लगाए जा रहे हैं, जो भगवान सूर्य के सूर्य वंशज होने का प्रतीक है। इसके साथ ही किनारों के दीवार में रामायण काल से संबंधित प्रसंगों को लिखा जाएगा। हिंदू मान्यताओं के अनुसार त्रेतायुग चार युगों में से एक युग है। इसे दूसरा युग माना जाता है। जब सतयुग समाप्त हुआ तो इस युग का आरंभ हुआ था। इस युग में भगवान विष्णु ने पांचवा यानी वामन, छठा परशुराम और सातवां अवतार राम के रूप में लिया था। यह युग करीब बारह लाख छियानवे हजार वर्ष का था। इस युग में लोगों की आयु करीब दस हजार साल होती थी। सबसे लंबा युग सतयुग था, जो सत्रह लाख अट्ठाईस लाख वर्ष का था। त्रेता युग ऋषभ रूपी धर्म तीन पैरों पर खड़े हुए थे, जो दया, स्वच्छता और सत्य थे। शास्त्रों के अनुसार त्रेतायुग में भगवान विष्णु ने तीन अवतार लिए थे, जिसमें से इस युग का आखिरी और सातवां अवतार श्री राम थे। श्री राम ने अयोध्या के राजा दशरथ के घर जन्म लिया था। श्री राम का विवाह माता सीता के साथ हुआ था। इसके बाद अपने पिता की आज्ञा मानकर श्री राम चौदह वर्ष के लिए वनवास किया था। उस दौरान उनके साथ मां सीता और उनके छोटे भाई लक्ष्मण भी थे। इस दौरान सीता हरण से लेकर लंका दहन तक हुआ था और लंकापति रावण का वध किया था। दशहरा के दिन भगवान राम से रावण का वध किया था। इसके बाद दिवाली के दिन चौदह वर्ष का वनवास पूरा करके अयोध्या वापस आए थे। इसके बाद त्रेता युग में भगवान राम ने सरयू नदी में जल समाधि ले ली थी और द्वापर युग का आरंभ हो गया था।